नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स, ब्रॉडकास्ट मंत्रा में आपका स्वागत है। मेरे साथ इस समय महेश अवाना जी हैं, जो कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, ओबीसी के बड़े नेता हैं। महेश जी, दिल्ली में 25 मई को मतदान होना है और आपने पूरी दिल्ली को देखा है, वहाँ का चुनाव प्रचार किया है। क्या लग रहा है आपको दिल्ली में इस बार?
देखिए, दिल्ली में इस बार मुझे लगता है कि सातों सीटें हम बहुत बड़े मार्जिन से जीतने वाले हैं, क्योंकि दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी ने पार्टी के सभी कार्यकर्ता, सातों जो कार्यकर्ता हमने उम्मीदवार बदले हैं, लेकिन उसके बाद भी मैं निश्चिंत हूँ दिल्ली की जनता में हर दिल्ली के हर कोने से पार्टी के सभी कार्यकर्ता एकजुट होकर नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में <clears throat> सातों कमल, जो इस बार मोदी जी का नारा है, अब की बार 400 पार, उसमें सात कमल दिल्ली के भी होंगे।
मोदी और शाह के इस बीजेपी में ओबीसी को बहुत बढ़ावा दिया गया है, लेकिन फिर भी अखिलेश यादव पीडीए लेकर आए, तेजस्वी यादव हैं वो हमला कर रहे हैं। बड़ी चुनौती है जितने भी बड़े ओबीसी नेता हैं विपक्ष के, उनको काउंटर करने के लिए कह रहे हैं संविधान खतरे में है, संविधान बदल देंगे आप। आपको भी लगता है क्या?
देखिए, देश में पैंसठ प्रतिशत जो आबादी है वो ओबीसी समाज की है और देश में जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वो स्वयं ओबीसी समाज से है। और जहाँ तक आपने संविधान के खतरे की बात कही तो संविधान को नष्ट किया कांग्रेस ने, संविधान को बर्बाद किया कांग्रेस ने। 75 में इमरजेंसी आपातकाल लगाकर उसके बाद बानवे के अंदर राम मंदिर मुद्दे के ऊपर तीन निर्वाचित भाजपा की सरकारें, राजस्थान, मध्य प्रदेश और यूपी, तीनों लोकप्रिय सरकारों को बर्खास्त कर कर उन्होंने संविधान को कुचलने का काम किया। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, दस साल हम पूर्ण बहुमत की सरकार में थे। तीस साल के बाद, उन्नीस सौ चौरासी के बाद, तीस साल के अंतराल के बाद देश में पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। मोदी जी चाहते तो मनमाही मनमाहे तरीके से काम कर सकते थे, लेकिन उनका जो मूल मंत्र था, सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, सबको साथ लेकर आगे बढ़ रहे हैं। ये सब विपक्षी जो अपने परिवारवाद की राजनीति कर रहे हैं, जिनका ओबीसी समाज से कोई लेना देना नहीं है, व्यक्तिवादी राजनीति कर रहे हैं, जो अपने आप को जो भ्रष्टाचार में डूबे हैं, अपने भ्रष्टाचार को बचाने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए वो इस तरह अनर्गल आरोप लगा रहे हैं।
लेकिन एक सवाल लगातार राहुल गांधी भी उठा रहे हैं और आप तो पूछ रहे हैं, वो सीधा पूछ रहे हैं कि जी देखिए, जो ब्यूरोक्रेसी में वहाँ ओबीसी नहीं है, पिछड़े नहीं है, पत्रकार की जाति पूछी रही है, हर किसी की जाति पूछी जा रही है। क्या लगता है, मैं ये समझना आपसे चाहता हूँ कि प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि ओबीसी को बढ़ावा दिया है, लेकिन विपक्ष बिल्कुल उसका काउंटर कर रहा है, ये सच क्या है? क्या आपको भी लगता है कि ओबीसी को जाति पूछकर ही हमें योग्यता पे जाना चाहिए?
देखिए, मोदी जी ने प्रधानमंत्री बनने के बाद ओबीसी समाज के लिए इतना काम किया है। पहले उन्होंने ओबीसी कमीशन बनाया, उसको जुडिशियल पावर्स दी, संवैधानिक दर्जा दिया और देश में आज ओबीसी समाज के हर वर्ग के लिए उन्होंने, चाहे वो गुर्जर समाज है, यादव है, जाट है, तेली है, कुर्मी है, सैनी है, कुशवाहा है, हर वर्ग के लिए उन्होंने काम किया है। और जो लोग इस तरह की बातें करते हैं वो सिवाय मोदी जी को बदनाम कर कर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना चाहते हैं। उनके पास कोई मुद्दा नहीं है। देश में इतने काम किए मोदी जी ने दस साल के अंदर कि आज वो मुद्दों की तलाश में हैं, तो वो हताश होकर बार बार मोदी जी पर आरोप लगाकर अपने आप को जिंदा रखना चाहते हैं।
एक सवाल आपसे पूछूंगा कि राष्ट्रीय राजधानी, क्योंकि आप ओबीसी के नेता हैं, गुज्जर समुदाय से आप आते हैं, पूरा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र जो है यहाँ पर बहुलता है, जहाँ पर आपकी ज़मीन पर यहाँ पर बड़ी दिल्ली बस गई, नोएडा, गाजियाबाद, तमाम शहर बस गए, लेकिन आज उनके लिए जब बुनियादी सुविधाओं की बात करें तो ज़मीन नहीं होती है। ये एक बड़ा विरोधाभास नहीं दिख रहा है आपको?
देखिए, जब हमारा जो रामपुरा गांव है दिल्ली में, आपके त्रिनगर विधानसभा में आता है, उन्नीस सौ बासठ में हमारी ज़मीन का अधिग्रहण किया गया। उस समय सत्ता में कौन थे? कांग्रेस के लोग। पूरी सत्ता में निगम से लेकर महानगर परिषद और केंद्र में भी सरकार कांग्रेस की थी। और मूल रूप से पूरे देश में हमारे जो बुजुर्ग थे या जो हमारे अग्रज थे वो सब कांग्रेस में ही थे, लेकिन कांग्रेस ने हमेशा उनका शोषण किया। और आज अगर वो चाहते तो दिल्ली के लोगों को मुआवजा देकर, दिल्ली में जो गांव में रहने वाले लोग हैं उनको हाउस टैक्स में छूट देकर गांव का विकास कर सकते थे। दिल्ली में अर्बन डेवलपमेंट का बहुत पैसा उनके पास है, लेकिन कोई काम नहीं करते, सिवाय आरोप और प्रत्यारोप लगाकर अपने वोट बैंक की राजनीति को मजबूत रखना चाहते हैं। उन, उनका उन्होंने ओबीसी समाज के लिए किसी ने कोई काम नहीं किया। और जहाँ तक भाजपा की बात है तो भाजपा के आने के बाद दिल्ली में पहली बार सांसद कोई गुर्जर बना तो रमेश बिधूड़ी जी बने, दिल्ली में कोई पहला मेयर बने तो जयप्रकाश जेपी जी बने, दिल्ली में संगठन में भी अगर आप देखें तो पार्टी ने ओबीसी वर्ग को बहुत महत्व दिया। तो और एनसीआर में भी देखें तो हमारे कृष्णपाल गुर्जर केंद्रीय मंत्री बने। आज तक ओबीसी समाज को उसकी सुविधाओं से दूर रखा गया, उसको जो राजनीतिक उसकी हिस्सेदारी होनी चाहिए थी उससे हमेशा कांग्रेस ने दूर रखा। और भाजपा आने के बाद आज मोदी जी के नेतृत्व में सबका साथ, सबका विकास, सबके समाज के हर वर्ग को मोदी जी उसका राजनीतिक हिस्सा हिस्सेदारी के तहत उसका लाभ पहुंचाने का काम कर रहे हैं।
एक आखिरी सवाल, कम अस्सी से ज़्यादा दिन हो गए हैं प्रवीण खंडेलवाल के भी चुनाव प्रचार को आप देख रहे हैं, हर जगह आप लगे रहे हैं, तो बड़ा कैसा रहा चुनाव प्रचार, क्या अनुभव लगा आपको कि वाकई कार्यकर्ता जुट कर काम कर रहे हैं? क्योंकि पहले ही प्रवीण खंडेलवाल ने कहा था कि उनको कोई फूफा नहीं मिला, तो काम तो अल्टीमेटली आप लोगों को करना, आपको भी कोई फूफा मिला या कार्यकर्ताओं को साधने में कुछ मुश्किलें आई?
देखिए, Bharatiya Janata party cadre based party है, संगठन कार्यकर्ताओं की पार्टी है। और पार्टी ने इस बार जितने भी दिल्ली के अनुभवी कार्यकर्ता हैं, चाहे प्रवीण खंडेलवाल जी हों, चाहे रामवीर सिंह बिधूड़ी जी हों, योगेंद्र चंदोलिया जी हों, बांसुरी स्वराज जी हों, हर्ष मल्होत्रा जी हों, सब कार्यकर्ताओं को टिकट दिया। कमलजीत सहरावत जी हमारे पश्चिमी दिल्ली से हों, ये अनुभव ये रहा कि इस बार पार्टी ने हमारा जो कैंडिडेचर पार्टी की हमारी रीति से पहले उन्होंने डिक्लेयर कर दिया, ताकि नए कार्यकर्ताओं को, नए उम्मीदवारों को कार्यकर्ताओं से मिलने में आसानी हो, कोई नाराज़ कार्यकर्ता तो उसकी नाराज़गी दूर की जा सके, कहीं कोई संगठन में किसी प्रकार की त्रुटि है तो उसको दूर किया जा सके। और इतना मैं आनंदित तो इतना मैं आपको गर्व के साथ कह सकता हूँ कि प्रवीण खंडेलवाल जी तो हमारे इतने सरल सहज सौम्य, मेरे को राजनीतिक क्षेत्र में काम करते तीस बत्तीस साल हो गए, कभी भी सांसद प्रत्याशी इतना नीचे तक नहीं गया चुनाव प्रचार में जितना इस बार प्रवीण खंडेलवाल जी और दिल्ली के सातों उम्मीदवार। आप मान के चलें मंडल स्तर तक के कार्यकर्ताओं के साथ उन्होंने बैठक की है। इससे पहले चुनाव में क्योंकि सांसद प्रत्याशी के बाद मौका ही नहीं होता था, बीस पच्चीस दिन में वो आप मान के चले पच्चीस लाख वोटर तक कैसे पहुंचेगा, कैंपेन का टाइम नहीं मिलता था, कुछ कार्यकर्ताओं को नाराजगी दूर करने में समय निकल जाया करता था। तो इस बार पार्टी हित में पार्टी ने बहुत अच्छा निर्णय लिया। हम पार्टी के इस निर्णय का स्वागत करते हैं कि पार्टी ने सभी कार्यकर्ताओं ने मिलजुल कर उत्साह और उमंग के साथ, जब आप चार जून को परिणाम आएंगे, मैं तो बिल्कुल निश्चिंत हूँ कि इस बार दिल्ली में रिकॉर्ड वोटों से हम जीतने जा रहे हैं, क्योंकि जिस प्रकार विपक्षी का जो बेमेल गठबंधन है, दल मिले या दिल नहीं मिले, दिल्ली में गलबहियाँ दोस्ती कर रहे हैं और पंजाब में जाकर एक दूसरे को गाली दे रहे हैं, नूरा कुश्ती कर रहे हैं। तो ये देश की और दिल्ली की जनता समझती है कि ये जो गठबंधन है ये स्वार्थी गठबंधन है, भ्रष्टाचार से बचाने का गठबंधन है और अपने अस्तित्व को जिंदा करने का गठबंधन है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो दिल नहीं मिले दल मिले, लेकिन महेश अवाना जी ने बीजेपी के चांदनी चौक लोकसभा क्षेत्र के बीजेपी के कार्यकर्ताओं को जोड़ने का काम किया है। उन्होंने कितने दिल जोड़े हैं, कितने वोट जोड़े हैं, ये तो चार जून को ही पता चलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। ब्रॉडकास्ट मंत्रा को नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स। ब्रॉडकास्ट मंत्रा में आपका स्वागत है। मेरे साथ इस समय महेश अवाना जी हैं, जो कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, ओबीसी के बड़े नेता हैं। महेश जी, दिल्ली में 25 मई को मतदान होना है और आपने पूरी दिल्ली को देखा है, वहाँ का चुनाव प्रचार किया है। क्या लग रहा है आपको दिल्ली में इस बार?
देखिए, दिल्ली में इस बार मुझे लगता है कि सातों सीटें हम बहुत बड़े मार्जिन से जीतने वाले हैं, क्योंकि दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी ने पार्टी के सभी कार्यकर्ता, सातों जो कार्यकर्ता हमने उम्मीदवार बदले हैं, लेकिन उसके बाद भी मैं निश्चिंत हूँ दिल्ली की जनता में हर दिल्ली के हर कोने से पार्टी के सभी कार्यकर्ता एकजुट होकर नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में <clears throat> सातों कमल, जो इस बार मोदी जी का नारा है अब की बार चार सौ पार, उसमें सात कमल दिल्ली के भी होंगे।
मोदी और शाह के इस बीजेपी में ओबीसी को बहुत बढ़ावा दिया गया है, लेकिन फिर भी अखिलेश यादव पीडीए लेकर आए, तेजस्वी यादव हैं वो हमला कर रहे हैं। बड़ी चुनौती है जितने भी बड़े ओबीसी नेता हैं विपक्ष के, उनको काउंटर करने के लिए कह रहे हैं संविधान खतरे में है, संविधान बदल देंगे आप। आपको भी लगता है क्या?
देखिए, देश में पैंसठ प्रतिशत जो आबादी है वो ओबीसी समाज की है और देश में जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वो स्वयं ओबीसी समाज से हैं। और जहाँ तक आपने संविधान के खतरे की बात कही तो संविधान को नष्ट किया कांग्रेस ने, संविधान को बर्बाद किया कांग्रेस ने। 75 में इमरजेंसी आपातकाल लगाकर उसके बाद बानवे के अंदर राम मंदिर मुद्दे के ऊपर तीन निर्वाचित भाजपा की सरकारें, राजस्थान, मध्य प्रदेश और यूपी, तीनों लोकप्रिय सरकारों को बर्खास्त कर कर उन्होंने संविधान को कुचलने का काम किया। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, दस साल हम पूर्ण बहुमत की सरकार में थे। तीस साल के बाद, उन्नीस सौ चौरासी के बाद, तीस साल के अंतराल के बाद देश में पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। मोदी जी चाहते तो मनमाही मनमाहे तरीके से काम कर सकते थे, लेकिन उनका जो मूल मंत्र था, सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, सबको साथ लेकर आगे बढ़ रहे हैं। ये सब विपक्षी जो अपने परिवारवाद की राजनीति कर रहे हैं, जिनका ओबीसी समाज से कोई लेना देना नहीं है, व्यक्तिवादी राजनीति कर रहे हैं, जो अपने आप को जो भ्रष्टाचार में डूबे हैं, अपने भ्रष्टाचार को बचाने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए वो इस तरह अनर्गल आरोप लगा रहे हैं।
लेकिन एक सवाल लगातार राहुल गांधी भी उठा रहे हैं और आप तो पूछ रहे हैं, वो सीधा पूछ रहे हैं कि जी देखिए, जो ब्यूरोक्रेसी में वहाँ ओबीसी नहीं है, पिछड़े नहीं है, पत्रकार की जाति पूछी रही है, हर किसी की जाति पूछी जा रही है। क्या लगता है, मैं ये समझना आपसे चाहता हूँ कि प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि ओबीसी को बढ़ावा दिया है, लेकिन विपक्ष बिल्कुल उसका काउंटर कर रहा है। ये सच क्या है? क्या आपको भी लगता है कि ओबीसी को जाति पूछकर ही हमें योग्यता पे जाना चाहिए?
देखिए, मोदी जी ने प्रधानमंत्री बनने के बाद ओबीसी समाज के लिए इतना काम किया है। पहले उन्होंने ओबीसी कमीशन बनाया, उसको जुडिशियल पावर्स दी, संवैधानिक दर्जा दिया और देश में आज ओबीसी समाज के हर वर्ग के लिए उन्होंने, चाहे वो गुर्जर समाज है, यादव है, जाट है, तेली है, कुर्मी है, सैनी है, कुशवाहा है, हर वर्ग के लिए उन्होंने काम किया है। और जो लोग इस तरह की बातें करते हैं वो सिवाय मोदी जी को बदनाम कर कर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना चाहते हैं। उनके पास कोई मुद्दा नहीं है। देश में इतने काम किए मोदी जी ने दस साल के अंदर कि आज वो मुद्दों की तलाश में हैं, तो वो हताश होकर बार बार मोदी जी पर आरोप लगाकर अपने आप को जिंदा रखना चाहते हैं।
एक सवाल आपसे पूछूँगा कि राष्ट्रीय राजधानी, क्योंकि आप ओबीसी के नेता हैं, गुज्जर समुदाय से आप आते हैं, पूरा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र जो है यहाँ पर बहुलता है, जहाँ पर आपकी ज़मीन पर यहाँ पर बड़ी दिल्ली बस गई, नोएडा, गाजियाबाद, तमाम शहर बस गए, लेकिन आज उनके लिए जब बुनियादी सुविधाओं की बात करें तो ज़मीन नहीं होती है। ये एक बड़ा विरोधाभास नहीं दिख रहा है आपको?
देखिए, जब हमारा जो रामपुरा गांव है दिल्ली में, आपके त्रिनगर विधानसभा में आता है, उन्नीस सौ बासठ में हमारी ज़मीन का अधिग्रहण किया गया। उस समय सत्ता में कौन थे? कांग्रेस के लोग। पूरी सत्ता में निगम से लेकर महानगर परिषद और केंद्र में भी सरकार कांग्रेस की थी। और मूल रूप से पूरे देश में हमारे जो बुजुर्ग थे या जो हमारे अग्रज थे, वो सब कांग्रेस में ही थे। लेकिन कांग्रेस ने हमेशा उनका शोषण किया और आज अगर वो चाहते तो दिल्ली के लोगों को मुआवजा देकर, दिल्ली में जो गांव में रहने वाले लोग हैं उनको हाउस टैक्स में छूट देकर गांव का विकास कर सकते थे। दिल्ली में अर्बन डेवलपमेंट का बहुत पैसा उनके पास है, लेकिन कोई काम नहीं करते, सिवाय आरोप और प्रत्यारोप लगाकर अपने वोट बैंक की राजनीति को मजबूत रखना चाहते हैं। उन, उनका उन्होंने ओबीसी समाज के लिए किसी ने कोई काम नहीं किया। और जहाँ तक भाजपा की बात है तो भाजपा के आने के बाद दिल्ली में पहली बार सांसद कोई गुर्जर बना तो रमेश बिधूड़ी जी बने, दिल्ली में कोई पहला मेयर बने तो जयप्रकाश जेपी जी बने, दिल्ली में संगठन में भी अगर आप देखें तो पार्टी ने ओबीसी वर्ग को बहुत महत्व दिया। तो और एनसीआर में भी देखें तो हमारे कृष्णपाल गुर्जर केंद्रीय मंत्री बने। आज तक ओबीसी समाज को उसकी सुविधाओं से दूर रखा गया, उसको जो राजनीतिक उसकी हिस्सेदारी होनी चाहिए थी उससे हमेशा कांग्रेस ने दूर रखा। और भाजपा आने के बाद आज मोदी जी के नेतृत्व में सबका साथ, सबका विकास, सबके समाज के हर वर्ग को मोदी जी उसका राजनीतिक हिस्सा हिस्सेदारी के तहत उसका लाभ पहुंचाने का काम कर रहे हैं।
एक आखिरी सवाल, कम अस्सी से ज़्यादा दिन हो गए हैं प्रवीण खंडेलवाल के भी चुनाव प्रचार को आप देख रहे हैं, हर जगह आप लगे रहे हैं, तो बड़ा कैसा रहा चुनाव प्रचार, क्या अनुभव लगा आपको कि वाकई कार्यकर्ता जुट कर काम कर रहे हैं? क्योंकि पहले ही प्रवीण खंडेलवाल ने कहा था कि उनको कोई फूफा नहीं मिला, तो काम तो अल्टीमेटली आप लोगों को करना, आपको भी कोई फूफा मिला या कार्यकर्ताओं को साधने में कुछ मुश्किलें आई?
देखिए, Bharatiya Janata party cadre based party है, संगठन कार्यकर्ताओं की पार्टी है। और पार्टी ने इस बार जितने भी दिल्ली के अनुभवी कार्यकर्ता हैं, चाहे प्रवीण खंडेलवाल जी हों, चाहे रामवीर सिंह विधूड़ी जी हों, योगेंद्र चंदोलिया जी हों, बांसुरी स्वराज जी हों, हर्ष मल्होत्रा जी हों, सब कार्यकर्ताओं को टिकट दिया। कमलजीत सहरावत जी हमारे पश्चिमी दिल्ली से हों। ये अनुभव ये रहा कि इस बार पार्टी ने हमारा जो कैंडिडेचर पार्टी की हमारी रीति से पहले उन्होंने डिक्लेयर कर दिया, ताकि नए कार्यकर्ताओं को, नए उम्मीदवारों को कार्यकर्ताओं से मिलने में आसानी हो, कोई नाराज़ कार्यकर्ता तो उसकी नाराज़गी दूर की जा सके, कहीं कोई संगठन में किसी प्रकार की त्रुटि है तो उसको दूर किया जा सके। और इतना मैं आनंदित, तो इतना मैं आपको गर्व के साथ कह सकता हूँ कि प्रवीण खंडेलवाल जी तो हमारे इतने सरल सहज सौम्य, मेरे को राजनीतिक क्षेत्र में काम करते तीस बत्तीस साल हो गए, कभी भी सांसद प्रत्याशी इतना नीचे तक नहीं गया चुनाव प्रचार में जितना इस बार प्रवीण खंडेलवाल जी और दिल्ली के सातों उम्मीदवार। आप मान के चलें मंडल स्तर तक के कार्यकर्ताओं के साथ उन्होंने बैठक की है। इससे पहले चुनाव में क्योंकि सांसद प्रत्याशी के बाद मौका ही नहीं होता था, बीस पच्चीस दिन में वो आप मान के चले पच्चीस लाख वोटर तक कैसे पहुंचेगा, कैंपेन का टाइम नहीं मिलता था, कुछ कार्यकर्ताओं को नाराजगी दूर करने में समय निकल जाया करता था। तो इस बार पार्टी हित में पार्टी ने बहुत अच्छा निर्णय लिया। हम पार्टी के इस निर्णय का स्वागत करते हैं कि पार्टी ने सभी कार्यकर्ताओं ने मिलजुल कर उत्साह और उमंग के साथ, जब आप चार जून को परिणाम आएंगे, मैं तो बिल्कुल निश्चिंत हूँ कि इस बार दिल्ली में रिकॉर्ड वोटों से हम जीतने जा रहे हैं, क्योंकि जिस प्रकार विपक्षी का जो बेमेल गठबंधन है, दल मिले या दिल नहीं मिले, दिल्ली में गलबहियाँ दोस्ती कर रहे हैं और पंजाब में जाकर एक दूसरे को गाली दे रहे हैं, नूरा कुश्ती कर रहे हैं। तो ये देश की और दिल्ली की जनता समझती है कि ये जो गठबंधन है ये स्वार्थी गठबंधन है, भ्रष्टाचार से बचाने का गठबंधन है और अपने अस्तित्व को जिंदा करने का गठबंधन है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो दिल नहीं मिले दल मिले, लेकिन महेश अवाना जी ने बीजेपी के चांदनी चौक लोकसभा क्षेत्र के बीजेपी के कार्यकर्ताओं को जोड़ने का काम किया है। उन्होंने कितने दिल जोड़े हैं, कितने वोट जोड़े हैं, ये तो 4 जून को ही पता चलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। ब्रॉडकास्ट मंत्रा को।